तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। और आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक Tyre Inflator जो कि Hero Group की तरफ से है। उसका मॉडल है Q U B O, Qubo नाम है उसका। और मैंने जब ऑनलाइन सर्च किया था तो मुझे ये सबसे बेस्ट लगा और प्राइस भी बहुत अच्छा था, टू फाइव नाइन ज़ीरो है, लेकिन मैंने बिग बिलियन डे पे मंगाया तो मुझे वन नाइन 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 मतलब वन ट्रिपल नाइन का समझ लो दो हज़ार के आसपास का पड़ा है। और मैं क्या ट्रैवलिंग करता हूँ, मेरे पास क्लासिक थ्री फिफ्टी है, मुझे इसकी ज़रूरत थी तो मैंने इसको मंगाया। तो मैंने अमेज़न से मंगाया था, तो ये पैकेट मेरे पास आ चुका है अमेज़न से। तो इसको अभी मैंने ओपन किया था खाली देखने के लिए कि एक्चुअल में प्रोडक्ट वही है क्या। तो मैंने इसका अभी तक प्लास्टिक भी नहीं उतारा, सिर्फ बाहर से ही प्रोडक्ट देखा हुआ है। तो इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है Q U B O Qubo, और ये हीरो की तरफ से यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रस्ट ऑफ Hero Group, और ये Q U B O Qubo लिखा हुआ है। और दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो ये है ट्रस्ट ऑफ Hero Group की तरफ से Qubo the Hero Group venture, और ये कुछ इस तरह से दिखता है स्मार्ट Tyre Inflator. और यहाँ पे 150 पी एस I set कर सकते हो, pre set pressure, auto cut off, emergency light. और इसमें जो बैटरी है वो टू थाउजेंड एम एच की बैटरी है, तो इसको आपको अलग से कहीं पे चार्ज करके रखने की ज़रूरत नहीं है, इसको चार्ज करके रखो। पावर बैंक की तरह है, जैसे आपका मोबाइल डिस्चार्ज होता है कैसे इसको यूज़ करते हो, उसी तरह से आपका टायर में हवा कम हो गया इसको यूज़ कर सकते हो। LED display है और मल्टीपल नोज है। प्राइस लिखा हुआ है, ये एक्चुअल में प्राइस ये नहीं है, इसकी actual price two five nine zero है अमेज़न पे, और बिग बिलियन डे पे लिया तो ये वन ट्रिपल नाइन यानी दो हज़ार के आसपास का पड़ा है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं अंदर कैसा है, इसमें क्या क्या है। बॉक्स के अंदर से हमको मिलता है एक ये Tyre Inflator, प्लस ये एक पाइप दिया हुआ है जो आपका Tyre Inflator और टायर में लग जाएगा। और प्लस इन्होंने कुछ नोज़ल्स दिए हुए हैं तीन टाइप के, जो हवा भरने के लिए जो नोज़ल्स होते हैं वो दिए हुए हैं। प्लस साथ में एक U S B to U S B C type cable दिया हुआ है इन्फ्लेटर को चार्ज करने के लिए। और ये बहुत ही बढ़िया एक पाउच दिया हुआ है, तो ये पाउच में आप ये Tyre Inflator को रख सकते हो। और यहाँ पे इसकी ब्रांडिंग दी है, बहुत ही अच्छा पाउच है। तो चलिए इसको ऑन करते हैं और देखते हैं ये कैसे ऑपरेट करता है। चलिए दोस्तों अभी हम इसे प्लास्टिक से बाहर निकालते हैं और देखते हैं ये कैसा दिया हुआ है इन्होंने। तो यहाँ पे इन्होंने एक स्क्रीन गार्ड लगा के दिया हुआ है, तो यहाँ पे डिस्प्ले, यहाँ पे कुछ बटन्स है और अभी इसमें पावर बटन है, तो इसको ऑन करके देखते हैं। तो आप ये देख सकते हो ये ऑन हो गया, इसको प्लास्टिक हम बाहर निकाल लेते हैं। अभी आप देखोगे तो यहाँ पे पी एस I में सेटिंग है और यहाँ पे साइकिल का इंडिकेशन है और यहाँ पे बैटरी का इंडिकेशन है, बैटरी फुल है। या एम से ये मोड चेंज होगा। अभी ये Football के लिए आ गया और ये आ गया Car के लिए, ये आ गया आपका Bike के लिए, ये आ गया साइकिल के लिए और ये Football के लिए, ठीक है। तो अभी इसमें जैसे कि मेरे मेरे पास Bike है तो मैं Bike में यूज़ करूँगा, तो ये Bike आ गई। अब यहाँ पे पी एस I में है, तो आप पी एस I से सेटिंग चेंज करना हो तो आप बार में भी चेंज कर सकते हो, के पी ए में चेंज कर सकते हो और के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में चेंज कर सकते हो। तो ये यहाँ से चेंज होगा आपका जो पी एस I बार, के पी और ये यहाँ से चेंज होगा। और आपको मोटरसाइकिल, साइकिल, Football और Car पे जाना हो तो वो एम से चेंज होगा, मोड से। ओके, तभी हम Bike पे आ जाते हैं। और ये पी एस I में अभी सेटिंग जो तो फोर्टी की दिखा रहा है, तो हम लोग इसको थर्टी फाइव करेंगे। आगे के टायर में थर्टी फाइव और पीछे के टायर में फोर्टी करेंगे। बैटरी हंड्रेड परसेंट है। और ये यहाँ से एक बार वापस प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा, देखना। ये देखो, ये आवाज़ आ रही है आपको, ये ऑन हो जाएगा। इसी दबाओगे तो ये बंद हो जाएगा। और यहाँ पे ये इमरजेंसी लाइट दी हुई है और यहीं पे अपने को वो जो भी छोटा सा पाइप दिया था वो लगेगा और यहाँ से इसको चार्ज कर देते। चलिए इसको मैं अभी टायर में लगा के आपको दिखाता हूँ कैसा है। साथ में जो पाइप आता है ये कुछ इस तरह से यहाँ ऊपर से लग जाएगा, तो इसको हम लगा देते हैं अभी। तो इस तरह से रोटेट करके आपको लगाना है। फिर अब इसको मैं टायर पे लगाता हूँ तो दिखाते हैं। तो ये आप देख सकते हो ये नोज़ल इसमें लग जाएगा, तो कुछ इस तरह से आपको लगाना है यहाँ पे। तो ये पाइप बैंड हो जाता है तो ऐसा कोई इशू नहीं है। अभी आप देख सकते हो इसमें लिख के आ रहा है थर्टी, ये देखो, यानी मेरे आगे के टायर में अभी थर्टी हवा है और मेरे को इसको सेट करना है। तो मैंने इसको थर्टी फाइव सेट किया है, तो इसको भी ऑन करते हैं। तो जैसे कि आपने देखा ये ऑटो कट ऑफ हो गया थर्टी फाइव पे आके, और थोड़ा सा वाइब्रेट करता है ये, तो आप इसे पकड़ के रखा करो ऐसे, ये हल्का सा वाइब्रेट करता है, इधर उधर भागता ही है। तो जैसे अभी ये थर्टी पीछे के टायर में फिक्स कर देता हूँ इसको, और इसमें देखते हैं कितनी हवा है अंदर।
तो आप देख सकते हो पीछे के टायर में थर्टी फाइव है, इसके नीचे हम एक बॉक्स रख देते हैं इसका। तो ये अभी थर्टी फाइव है और हम देखते हैं कि कितने सेकंड में ये हवा भरता है फोर्टी तक। अभी मेरे को क्या है, इसको सेट करना पड़ेगा। ये मैंने फोर्टी सेट कर दिया और इसमें जो हवा है वो थर्टी फाइव है, ये थर्टी सिक्स हो गया अभी। तो अभी इसको ऑन करते हैं और अभी देखते हैं ये कितने सेकंड में भरता है। तो आप देख सकते हो ये ऑटो कट ऑफ हो चुका है फोर्टी पे आके और इसको टाइम लगा है थर्टी फाइव सेकेंड। तो इसने जो पाँच, पाँच पी एस आई जो भरा वो थर्टी फाइव सेकेंड लगा है इसने। और यहाँ पे आप देख सकते हो फोर्टी इसमें, अ, एयर है पी एस आई और ऑटो कट ऑफ था। और यहाँ पे बैटरी की इंडिकेशन भी आ गई रेड कलर की। तो ये जैसे आया था वैसे हमने ट्रायल लिया, तो इसको चार्ज नहीं किया था हमने। तो अभी इसे बाहर निकालते हैं। ये ऊपर जो यू लिखा हुआ है इसको आप कंटिन्यू दबा के रखोगे तो ये ऊपर लाइट ऑन हो जाएगी, LED light. अभी रात में आपने इसकी अनबॉक्सिंग भी देख ली, प्लस आपने इसका ऑपरेशन भी देख लिया कि कैसे ऑपरेट करता है और ये कितना टाइम लेता है टायर में हवा भरने के लिए। तो आगे हमारा थर्टी पी एस आई था तो उसको थर्टी फाइव किया हमने, और पीछे फोर्टी पी एस आई चाहिए था तो थर्टी फाइव था तो इसको हमने फोर्टी किया। तो दोनों में पाँच पाँच पी एस आई कम था, तो पाँच पाँच पी एस आई को भरने के लिए इसको लगा थर्टी से थर्टी फाइव सेकेंड। और प्लस इसमें ऑटो कट ऑफ है, तो जैसे ही जो प्रेशर आप सेट करोगे तो ऑटोमेटिक ये कट ऑफ हो जाता है। तो मुझे तो ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा, लेकिन अभी मैं एक ट्रैवलिंग पे जाऊंगा तो उस पर जाके फिर हम जब दोबारा इसको चेक करेंगे कि इसका परफॉर्म कैसा है, इसकी फुल बैटरी चार्ज करके रखेंगे, ये हमको कब ज़रूरत पड़ता है उस टाइम पे इसमें इतनी बैटरी है कि नहीं, वो सारी चीज़ हम चेक करेंगे। वो चेक करने के बाद फिर हम आपको, आ, इसका रिव्यू बताएंगे कि कैसा है प्रोडक्ट, अच्छा है कि नहीं है, लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से बाई कर सकते हो। तभी बहुत ही चीप प्राइस पे चल रहा है, दो हज़ार रुपये का। एक्चुअल में ये टू फाइव नाइन जीरो में मिलता है, लेकिन अभी ये दो हज़ार का मिल रहा है, तब वहाँ से जाके बाई कर सकते हो। तो थैंक यू सो मच हमारा वीडियो देखने के लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, अगर आपको कहीं ट्रैवलिंग करते हो तो ये आपके पास होना चाहिए, मस्ट बाय प्रोडक्ट है, इसके लिए मैंने भी लिया। तो थैंक यू सो मच और बने रहे हमारे इस वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून।